एक बार गौतम बुद्ध जब वन से गुजर रहे थे तब एक राक्षशी हाथ में तलवार लेकर परकट हुई और कहा अरे बुद्ध आज तुमारे प्रेम को मेरी घृणा के सामने जुगना ही पड़ेगा आज तुमारे जीवन का अंतिम दिने बुद्ध ने मुस्कुरात जाते हुए उत्तर दिया मैं घिरना उपहास और द्वेश के आगे नत्मस तक नहीं होँगा मैं निम्दा प्रशन्शा अथ्वा उपहास किसी से भी परवावित नहीं होता तुम उससे इतनी घिरना करती हो पर मैं तुम से भी प्रेम करता हूँ राक्षशी ने पूछा त मैं तुम में मा का रोप देख रहा हूं और मा तो प्रेम का रोप होती है उसमें हिंसा हुई ही नहीं सकती इतना सुनते ही राक्षसी के हाथ से तलवार गिर पड़ी हे बुद्ध तुम धन्य हो इतना कहते ही वह देवी में बदल गई और अंतरधान हो गई दरसल जो लोग द से अवरंड से धका होता है पट्ध से जुड़ा हुआ व्यक्ति शदयवांनंद में जीता है पट्ध कर्ट किवल अपने तक सिमित मत रखो उसे अपने कर्मों में ठालना होगा सत्य रुपी गुलाव की खुसबू है कर्म अपने कर्म को प्रेम और सत्य में डुबो कर करो प्रेम और सत्य मनश्य को विकास के और ले जाते हैं ध्यान रहे कि ये दोनों मार्ग इस्वर के और जाते हैं इस मार्ग पर चलने वाले साज में ही आनद और सांती को पा लेते हैं